चलो ये वाला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, ये बेसिकली क्या है, अच्छे से पढ़ो। The wavelength of the first line of the Lyman series of the hydrogen atom. तो ये hydrogen atom है और hydrogen atom का फर्स्ट लाइन, hydrogen atom में फर्स्ट लाइन किसका, लाइमन का, equal to second line of the Balmer series of hydrogen like, मतलब हाइड्रोजन लाइक दो, दो एट, एटम है, एक hydrogen atom है, एक हाइड्रोजन के जैसा है। तो पहले में लाइमन की बात करेंगे, दूसरे में बामर सीरीज की बात करेंगे और सेकेंड लाइन की बात करेंगे। तो एटॉमिक नंबर ऑफ जेड, मतलब जो हाइड्रोजन लाइक एटम है उसकी जेड की कैलकुलेशन करनी है। तो सबसे पहले ये देखेंगे कि Lyman series कब बनता है। दो पार्ट है ना क्वेश्चन के कंडीशन के दो पार्ट है। Lyman series तब बनता है जब N one is equal to one होता है और N two is equal to two three four और डॉट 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 इन्फिनिटी। तो ये जो है एन, आ, ये फर्स्ट लाइन बनाता है और सेकेंड लाइन, थर्ड लाइन और ये last line of the Lyman series. तो Lyman series की फर्स्ट लाइन कब बनती है, जब जंपिंग कहाँ होता है, तो first line of Lyman series, first line of Lyman, तो फर्स्ट लाइन ऑफ लाइमन की सीरीज जब एन वन में जंपिंग हुई और कहाँ से जंपिंग हुई यार, एन टू से। तो ये जो कंडीशन है that is the first line of the Lyman series. अब अपना फार्मूला लगा दो, अपना फार्मूला कौन सा है, तो first line of Lyman series के लिए फार्मूला लगा दोगे तो lambda one is equal to R one upon one का स्क्वायर वन अपान टू का स्क्वायर। तो ये आ जाएगा वन अपान लैम्डा वन की जो वैल्यू आ जाएगी that is three R upon four. ये यहाँ पे इसको हम लोग ऐसे रहने देते हैं, ये कंडीशन फर्स्ट हमारा सॉल्व हो गया। अब बात करते हैं बामर सीरीज की सेकंड लाइन और हाइड्रोजन नहीं, हाइड्रोजन के जैसे वाले की। तो बामर सीरीज की सेकंड लाइन की बात करो तो बामर सीरीज कब बनता है, तो बामर सीरीज तब बनता है प्यारे बच्चों जब हमारा एन वन की वैल्यू टू में जंपिंग होती है और कहाँ से जंपिंग होगी, three four five dot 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 infinity. तो ये बामर सीरीज का फर्स्ट लाइन, ये वाली जो थ्री है वो first line of the Balmer, Balmer series और एन इज इक्वल टू फोर पे second line of the Balmer series और ये इन्फिनिटी जो है last line of the Balmer series, ठीक है। तो हमें यहाँ बात करना है कि सेकेंड लाइन की बात करनी है। तो second line of the Balmer series में एन वन में टू में जंपिंग हुई है और कहाँ से जंपिंग हुई है यार, फोर से जंपिंग होगी, फोर से जंपिंग होगी, यहाँ से जंपिंग होगी फोर, ठीक है। तो फोर से जंपिंग होगी तब second line of the Balmer series hydrogen like atom. इसके लिए ये वाला फार्मूला लगा दो अपना, तो one upon lambda two is equal to R Z square one upon N one square, मतलब टू का स्क्वायर वन अपान फोर का स्क्वायर। तो फाइनली इसको सॉल्व कर लो यार, तो ये आ जाएगा R Z square one upon four और वन अपान ये सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा twelve R Z square divided by four multiplied by sixteen, तो ये आ जाएगा थ्री, मतलब three R Z square divided by sixteen, this is one upon lambda two. तो ये जो लैम्डा टू है, अब ये कंडीशन ऑफ क्वेश्चन ये कह रहा है प्यारे बच्चों कि ये दोनों आपस में इक्वल है। कौन कौन भाई, लैम्डा वन और लैम्डा टू आपस में इक्वल है। तो लैम्डा वन और लैम्डा टू अगर आपस में इक्वल है तो देखो तो थ्री आर अपान फोर की जो वैल्यू है वो आ जाएगी थ्री आर और जेड का स्क्वायर और डिवाइड कर दूं प्यारे बच्चों सिक्सटीन से। अब ये सिंपल सा आर ने आर को, थ्री ने थ्री को, फोर ने सिक्सटीन को, तो ये z is equal to four under root, तो z की वैल्यू टू आ जाएगी, मतलब वो हाइड्रोजन लाइक हीलियम होगा। दैट इज z की वैल्यू टू आएगी। तो z की वैल्यू टू देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन, मतलब डी ऑप्शन हम लोग का सही है। तो आई होप कि।